हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सुदीप और आप देख रहे हूँ फ्री नॉलेज गेन का वीडियो हम लोग इस चैनल पे अकाउंटिंग, टैली, जीसटी, इंकम टैक्स और अधर नॉलेजबल टॉपिक के उपपर वीडियो अप्लोड करता हूँ अगर आपको भी किसी टॉपिक के उपर वीडियो चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स पे आपका टॉपिक टाइब कर देजिए आज करन टॉपिक है वो हाउ टो रिटर्न टीडियस फाइलिंग फॉन टैली एर्पी 9 यह एक्चुली इस टॉपिक के उपर दूसरा वीडियो है अगर आप पहला वीडियो नहीं देखे हैं पार्ट वान तो पहले प्लीज पार्ट वन देख लीजिए उसके बाद यह वीडियो देखिए नहीं तो आपको यह समझ में नहीं आएगा तो चलिए शुरू करते हैं तो देखिए पहले हम लोग फास्ट जो वीडियो में हम लोग आपको लास्ट बताया थे कि टैली से जो हम लोग फाइल एक्स्पोर्ट किये थे तो यह यह फाइल है टैली.bxt फाइल ठीक है इस फाइल को आप किसी और जगा पर भी सेप कर सकते हैं या तो फिर आप यही र करती है www.team-nsdl.com तो यहां पर टाइप करने के बाद यह जो पेज खुलेगा यहां से आप आ जाईए यहां पर देखिए डाउनलोड पे डाउनलोड पे आने के बाद देखिए यहां पर ETDS यहां पर आईए यहां पर आने के बाद देखिए quarterly return है quarterly return पर आने के बाद यहा पेज खुलेगा उस पेज के एकदम आप नीचे की तरह आ जाईए यह देखिए पेज खुल गया है यहां से आप नीचे तक की तरह आ जाईए देखिए नीचे पर ऑप्शन है यह देखिए फाइल वैलिडेशन उडिलिटी आपको यह फाइल वैलिडेशन उडिलिटी चाहिए तो इसको डाउनलोड करने के लिए देखिए यहां पर है यह फिरांसाल यार 2010-11 ऑनवार्ड यानगी 2010-11 के बाद का आपका यही है तो इसको क्या कीजिए डाउनलोड कर है एक देखिए यह वाला फाइल आपका डाउनलोड होगा तो इस फाइल को क्या कीजिए आप इसके उपर राइट क्लिक करके इसको एक्स्ट्राट कर लिजिए एक्स्ट्राट करने के बाद देखिए यह फोल्डर आएगा इसको ओपिन कीजिए यहां पर देखिए यह वा करणा है जैसे कि यहां पे यह लुकस्न डाल रहा हूं और इसको ऐंफे उसको बार यह तो देखिए यह आंजिप हो गया है और यहां पर यह फोल्डर आ गया है इसको लबल क्लिक कीजिए और यहां पर देखिए यह वाला जो ओप्सन है tds underscore stand alone if view executable jar file यह वाला file आपको open करना है इसको open कीजिए देखिए इसको open करने के बाद इस तरह यह खुलेगा तो यहां पर देखिए यहां पर चार option है आपको तीन option डारना परेगा तो अब यह option क्या क्या चीजिए हम आपको बता रहे हैं जैसे कि देखिए यहां पर पहला जो option है tds or tcs input file name with path तो यहां पर क्या आएगा यह जो हम लोग tally से जो file txt file tally.txt file हम लोग export किये थे तो उस file को आपको क्या करना है यहां पर लेना है तो यहां पर browse कीजिए ब्राउज करने के बाद आप जहां पर फाइल सेव है आप वहां से इसको एक्स्टर्क कर लीजेगा जैसे कि मेरा यहां पर है programs file tally tallyrp9 देखिए वाला tally.txt tally सब जब export किये थे यह फाइल सेव हुआ था तो इसको आप open कर लेजिए देखिए यहां पर आ गया उसके बाद देखिए क्या है चालान inbook file name with path तो दोस्तों जो लोग आप लोगों ने tds return पहले file किये हैं तो आप लोग जानती होगे कि tds का payment करने के बाद 2-3 दिन बाद या जो भी limited period रहता है उसके बाद एक चालान form download करना परता है nsdl से तो उस file को आपको यहां पर देन download पर आने के बाद आने के बाद आप नीचे के तरह आए यह इसमें ऐसे इसके लिक करने का ने के बार देखिए यहां उसके बाद देखिए यहां पर आप ते संस्याय को सबीब कर सकते हैं आप अगर टैंग के खुलना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक किजिए और यहां पर क्लिक करने के बाद देखिए जो यहां पर आपका Company of the 10.0 नामेर आप यहां पर डालिये और जिस date पर आप TDS payment किये थे, जो हम लोग payment किये थे, वो commission or interest का, वो जो date है, उस date को आप यहाँ पर दीजिए, देने के बाद यहाँ पर capture दीजिए, capture देने के बाद आप यहाँ पर download चलान फाइल कर लिजिए, तो फिलर हम तो कोई original फाइल सा आपको नहीं दिखा रहे हैं, तो इसलिए यह नहीं होगा, तो यहाँ पर आपको देने के बाद देखें, यह download चलान फाइल, यह active हो जाएगा, आप यहाँ से download कर लिजिए, तो download करने के बाद आपका जो आएगा, फाइल आएगा, उस फाइल को क्या करना है, आपको यहाँ पर browse कर लेना, जहाँ पर save हो होगा, तो यह कहाँ आप save करना चाहते हैं, तो इसके लिए यहाँ से आप कोई भी location डाल सकते हैं, जैसे कि मैं suppose यहाँ पर आप दे रहा हूँ, माल लेजिए, desktop पर दूँगा, तो यहाँ से आप desktop पर क्लिक कर दीजिए, और यहाँ पर open कर लिजिए, तो आप जहाँ भी save क किया था, वो file, और यह हो गया आपका जो चलान input file जो आप NSDL के साइट से आपका चलान का status जो download किये थे, उसका file, और यह हो गया कि जहाँ कि आपका यह tedious return file save होगा, उसका, अब क्या करना है, आपको यह validate पे click कर देना है, तो validate पे click करने के बाद जो वो a view file और 27a file है, वो save होने के बाद आपका जो a view file यह 27a है, वो आप online के जरीर भी आप file कर सकते हैं, या तो फिर आप manually जैसे की pen drive में लेके आप किसी office में जाके, NSDL के office में जाके आप पी return लगा सकते हैं, तो उमीद करते हूं दोस्तों कि यह video की tally से कैसे tds को return लगाया जा सके, वो चीज अच्छे तरह से समझ में आ गया, अगर कोई दोस्तों यह पहले first time यह video देखने हैं, तो please पहले part 1 देख लीजिए, part 1 आप नहीं देखेंगे, तो tally से कैसी यह file export करते हैं, यह चीज आपको समझ में नहीं आएगा, तो दोस्तों यह video अगर आपको पसंद रहा है, तो please इस next time जब हम लोग नहीं वीडियो अप्लोट करेंगे तो उसका notification आपको मिल जाएगा, तो दोस्तों आज यहीं तक keep smiling, keep learning and keep growing हाँ